नमस्कार मैं हूँ वज्यो और आप देख रही है फिल्मी बीड बड़े सितारों के साथ फिल्में क्यों नहीं करते हैं सनी पाजी सनी पाजी ने दिया इंट्रेस्टिंग जवाब क्या है पूरी खबर आई आपको बताते हैं सनी देउल की फिल्म ब्लैंक का ट्रेलर रिलीज हो चुका है फिल्म 3 माई को रिलीज होगी इस फिल्म से करन कपाडिया डेबियो कर रही है फिल्म का रिदेशन बेहजाद हम बाटा ने किया है ट्रेलर लॉंच के मौके पर सनी देओ ने कई मुद्दों पर खुल कर बात की उन्होंने ये भी बताया कि वो बड़े आक्टर्स के साथ फिल्में क्यों नहीं करते जब सनी से पूछा गया कि आप बॉलिवोड में कई सालों से काम कर रही हैं हाल के समय में हमने आपको किसी मल्टी स्टार फिल्म में नहीं देखा आपकी बॉर्डर को जबरदस सक्सस मिली थी वो भी मल्टी स्टार फिल्म थी डर में शारों के साथ उसके बाद आपको किसी के साथ काम करते नहीं देखा गया जैसे कि आप सल्मान की दोस्त हैं तो आगे किसी के साथ काम करेंगे या फिर अभी भी दूर रहेंगे इस सवाल के जवाब में सनी ने कहा कि अगर ऐसी कोई स्क्रिप्ट हो जिसमें लगेगा कि मैं फिट होता हूँ तो मैं बिल्कुल करूँगा दुर्भाग से कभी कभी ऐसी चीज़ें आती हैं मुझे कोई आइडिया नहीं है यहां पर सनी ने बताया कि वो देश भक्ती से भरपूर फिल्मों को कभी भी बिक्री योग ये प्रोड़क्त की तरह नहीं देखते यह फिल्म आतकवाद और देश भक्ती पर आधारित होती ह प्रोड़क्त कर देखते हैं कृश्योज थार्स तर्सक्राइब था हुआ लिएटराइस? फिले रदेल सेंटेशों लगा हुआ टिया नियुए नियुए अंहीए के assimा का मुआ टिया टिया चबो 151 इस फिल्म में सनी देओल एक पुलिस ओफिसर का रूल अदा कर रहे हैं करन कपाडिया एक सुसाइडर बॉमबर का रूल निभा रहे हैं इशिता दत्ता और करनवीर शर्मा भी एहम रूल में दिखेंगे फिल्म में जबरदस्त एक्शन सीक्वेंस देखने को मिलेंगे फिल्म के ट्रेलर को काफी ज्यादा पसंद किया गया फिल्म में अक्षर कुमार ने करन के साथ एक सॉंग भी शूट किया है मुंबर के स्टूडियो में इस खास गाने की शूटिंग हुई है सनी पाजी को एक बार फिर से परदे पर देखना काफी इंटरस्टिंग होगा सनी पाजी की तगरी फैन फॉलोइंग है और दरशक उनका परदे पर बेसबरी से इंतिजार करते हैं दर्शकों के लिए एक बेहतरीन खबर है कि सनी पाट जी एक बार फिर से धमाल मचाने की तयारी में है फिल्म ब्लैंक के जरीए फिलाल इस वीडियो में बस इतना ही